नमस्कार, nakshtra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम कार्य क्षेत्र में आ रही बाधाओं का ज्योतिषी कारण जानने का प्रयास करेंगे। कई बार देखा जाता है कि हम काफ़ी मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बावजूद हमें अपनी मेहनत का संपूर्ण फल नहीं मिल पाता। ऐसा क्यों है? इसी बात पर आज हम विचार करेंगे और इसके अलावा निदानात्मक उपायों पर भी चर्चा करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आइए शुरू करते हैं। आइए समझते हैं कि कार्यों में बाधाएं क्यों आती हैं। पहले कारण को समझने का प्रयास करते हैं। यदि किसी कुंडली में लग्नेश ग्रह कमजोर हो जाए या पीड़ित हो जाए या फिर कमजोर होकर छठवें, आठवें अथवा बारहवें भाव में बैठ जाए तो लग्नेश कमजोर कहा जाएगा। ध्यान रखें कि लग्नेश यदि कमजोर होकर छः, आठ, बारह में बैठ जाता है तो कुंडली अपेक्षाकृत कमजोर पड़ जाती है। ये एक कारण हो सकता है। तो आप विचार करें, क्या आपका लग्नेश कुंडली के छठवें, आठवें या बारहवें भाव में बैठा है? यदि ऐसा है तो मान लीजिए कि जीवन में आपको संघर्ष करना होगा, यानी संघर्ष करने के बाद ही चीज़ें आपको मिलेंगी। पहला कारण। इसके अलावा आप lagn bhav पर को देखें, lagn bhav में क्या कोई अशुभ ग्रह बैठा हुआ है या क्या अशुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है क्या, इस बात पर भी विचार करना होगा। यानी आपको लग्न दे-, lagn bhav देखना है और लग्नेश की स्थिति पर विचार करना है। यदि लग्नेश कमजोर पड़ता है तो व्यक्ति के जीवन में संघर्ष की स्थिति बढ़ जाती है। पहला कारण। आइए अब दूसरे कारण पर विचार करते हैं। अगर किसी व्यक्ति का bhagyesh ग्रह कमजोर हो जाए तब भी उसे संघर्ष करना होता है, यानी वो कार्य जो करता है उसमें संघर्ष की स्थिति काफ़ी बढ़ जाती है, क्योंकि भाग्य का साथ ना मिलने से उसके द्वारा किए गए मेहनत का फल ही उसे प्राप्त होता है। ठीक है, यानी भाग्य का साथ उसे नहीं मिल पाता यदि bhagyesh ग्रह कमजोर पड़ जाता है तब। आप देखें कुंडली के नवे घर में, ठीक है, यहाँ पर राशि का अंक जो लिखा होगा वही आपका bhagyesh ग्रह होगा। अब ये देखिए, क्या bhagyesh ग्रह पीड़ित हो रहा है क्या? यदि bhagyesh पीड़ित हो रहा है या निर्बल होकर छः, आठ, बारह में बैठा हुआ है तब कार्यों में बाधाएं आना सामान्य सी बात है। मित्रों ध्यान रखें कि ये बाधाएं हमेशा नहीं आती हैं, जब कभी भी इन ग्रहों की दशा अथवा अंतर्दशा आएगी तब बाधाएं आती हैं। लेकिन अगर यदि आपका भाग्य ग्रह मजबूत होकर भाग्य भाव में ही बैठा है या फिर केंद्र भाव में बैठा है या त्रिकोण भाव में बैठा है तब ये बाधाएं नहीं आती, बल्कि उल्टा आपको भाग्य का सपोर्ट मिलता है। परंतु भाग्य कमजोर पड़ जाए तो ये भी एक कारण हो सकता है कार्यों में विघ्न आने का। आइए अब तीसरे कारण पर विचार करते हैं। यदि कुंडली का dasham bhav पीड़ित हो रहा है, dasham bhav कौन सा, ये वाला घर, ठीक है, इस, यदि ये घर पीड़ित हो रहा है या दशमेश पर किसी अशुभ ग्रह की दृष्टि है तब भी कार्य क्षेत्र में दिक्कत आती है, क्योंकि dasham bhav से हम कार्य क्षेत्र का ही विचार करते हैं।
चाहे जो भी काम आप कर रहे हो तो कार्य क्षेत्र का विचार कुंडली के दसम भाव से किया जाता है। दसवें भाव में जो राशि का अंक लिखा होगा वही आपका दशमेश ग्रह कहलाएगा। यदि दशमेश ग्रह कमजोर पड़ा तो ऐसी स्थिति में जीवन में संघर्ष की स्थिति निर्मित होती है और का, कार्यों में बाधाएं आती हैं। अब dasham bhav में यदि कोई नीच का ग्रह बैठा हुआ है, नीच राशि का होकर या निर्बल होकर, तब भी कार्य क्षेत्र में दिक्कतें आती हैं। लेकिन मान लीजिए कि dasham bhav पीड़ित हो रहा है और dasham bhav पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ जाए तो जो संघर्ष ज़्यादा हो रहा था वह कम मात्रा में होगा, ठीक है। इसके अलावा यदि मान लीजिए छठवें, आठवें अथवा बारहवें भाव का स्वामी कुंडली के dasham bhav में आकर बैठ जाए तब भी कार्य क्षेत्र में दिक्कतों का और परेशानियों का सामना व्यक्ति को करना होता है। आइए बात करते हैं अन्य कारण की। यदि Bhagya ka Karta Grah कमजोर हो जाए तब भी कार्य क्षेत्र में या कह सकते हैं कि जीवन में परेशानियां आ सकती हैं। Bhagya ka Karta Grah क्या होता है, आइए उदाहरण के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए कि मैंने समझने के लिए एक मिथुन लग्न की यहाँ पर एक कुंडली ली हुई है। जब आप मिथुन लग्न की कुंडली लेंगे तो भाग्य भाव में आपको 11 नंबर का राशि का अंक लिखा मिलेगा, ठीक है। तो आपका bhagyesh ग्रह यहाँ पर शनि हो गया। अब शनि ग्रह मान लीजिए यहाँ पर ना बैठकर किसी अन्य भाव में जाकर बैठ जाता है। मान लीजिए कि ये शनि ग्रह आपका कुंडली के ग्यारहवें भाव में आकर बैठ गया। जब आप मिथुन लग्न की कुंडली लेंगे तो ग्यारहवें भाव में राशि का अंक आपको एक नंबर का लिखा मिलेगा, ठीक है। अब एक नंबर कौन सी राशि होती है, मेष राशि। अब ये देखिए कि मंगल कहाँ बैठा हुआ है, ठीक है। मान लीजिए मंगल कुंडली के चतुर्थ भाव में आकर यहाँ पर बैठ गया तो Bhagya ka Karta Grah अब आपका मंगल ग्रह होगा, ना कि शनि ग्रह। शनि ग्रह bhagyesh हुआ और Bhagya ka Karta Grah अब यहाँ पर मंगल हो गया। अब यदि ये मंगल शुभ होकर केंद्र में या त्रिकोण में बैठा है, स्वराशि, मित्र राशि या उच्च राशि का होकर, तब आपको ये यानी आपके भाग्य को मजबूत बनाने का कार्य करता है। यदि ये मंगल अगर कमजोर पड़ जाता है तो ऐसी स्थिति में फिर जीवन में संघर्ष की स्थिति निर्मित होती है, विशेष रूप से तब जब इन ग्रहों की दशाएं और अंतर्दशाएं आती हैं तब। आइए अब अन्य स्थिति पर विचार करते हैं। यदि केंद्र के घरों में, लेकिन पहले, चौथे और सातवें घर में, ठीक है, यानी फर्स्ट हाउस में सात नंबर की राशि का अंक लिखा हो, चौथे घर में सात नंबर का राशि का अंक लिखा हो और सातवें घर में सात नंबर का राशि का अंक लिखा हो और यहाँ पर शनि ग्रह यदि आकर बैठ जाए, यानी ठीक है तीनों घरों में पहले, चौथे और सातवें घर में शनि ग्रह बैठ जाए और सातवें यानी तुला राशि होगी, तुला राशि में शनि ग्रह उच्च का माना जाता है। उच्च का शनि घर के सुखों में कमी की ओर संकेत करता है, यानी केंद्र के घर में पहले, चौथे और सातवें घर में सात नंबर का राशि का अंक लिखा हो और शनि ग्रह बैठा हो तो मान लीजिए कि शनि उच्च का माना जाता है यहाँ पर, और ये घर के सुखों में कमी की ओर संकेत करता है, यानी जीवन में संघर्ष की स्थिति निर्मित ऐसी स्थिति में होती है। आइए अब अन्य बात पर विचार करते हैं।
यदि आपकी कुंडली में सूर्य नीच राशि में बैठा हुआ है, चंद्रमा नीच राशि में बैठा हुआ है या चंद्रमा और सूर्य कमजोर पड़ रहे हैं, तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा दुर्योग है और जीवन में ये संघर्ष की स्थिति लाता है, यानी कार्यों में बाधाएं आती हैं। देखिए, चंद्रमा यदि खराब होगा तो व्यक्ति का मन अशांत होगा और मन अशांत होने से कार्य अपने आप ही बिगड़ बिगड़ते चले जाते हैं। और सूर्य व्यक्ति की आत्मा है, ठीक है, आत्मा का कारक है, पिता का कारक है। यदि सूर्य खराब हुआ तो पिता से मतभेद होंगे और इसके अलावा आपके कार्य क्षेत्र में भी परेशानियां, दिक्कतें आएंगी। तो आप चेक करें कि इनमें से कौन सा कारण कुंडली में उपस्थित हो रहा है और उसके अनुसार आप उपाय करेंगे तो वह संघर्ष की स्थिति में कमी ला देता है। मित्रों, यदि कार्य क्षेत्र में वास्तव में परेशानियों का सामना यदि आपको करना पड़ रहा है तो एक बात का ध्यान रखें कि कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह होता है लग्नेश, ठीक है। यदि कुंडली में lagn bhav मजबूत हो और लग्नेश मजबूत हो तो सारे संघर्ष अपने आप ही कम पड़ जाते हैं। हालांकि भाग्य bhagyesh का भी अपना एक महत्व है, अन्य ग्रहों का भी अपना महत्व है, परंतु सबसे महत्वपूर्ण ग्रह की अगर यदि बात करें तो लग्नेश होता है। यदि आपने लग्नेश को मजबूत बना लिया और lagn bhav को मजबूत कर लिया तो प्रत्येक प्रकार के संघर्ष यानी हर प्रकार की बाधाएं दूर होने लग जाती हैं। अब देखिए, आपका जो भी लग्नेश है वह कमजोर पड़ रहा है तो उससे संबंधित इष्ट की इष्ट की उपासना करें, उससे संबंधित वैदिक मंत्र अथवा बीज मंत्र का आप जप कर सकते हैं। और लग्न lagn bhav पर देखें कि किन अशुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है तो उन अशुभ ग्रहों की वस्तुओं का दान कर देने से अशुभता में कमी आ जाएगी, ठीक है। यानी आपका lagn bhav और लग्नेश दोनों मजबूत हो गया तो जीवन में सरलता आ जाती है, आसानी हो जाती है। कुंडली का दसवां घर खाली नहीं होना चाहिए, यानी कोई ना कोई ग्रह की उपस्थिति दसवें घर में होनी चाहिए। यदि लग्नेश के मित्र ग्रह dasham bhav में उपस्थित होते हैं तो दसवें भाव को ये मजबूती देने का कार्य करते हैं और हमारे जीवन में संघर्ष की स्थिति कम हो जाती है। आइए अब उपायों पर विचार करते हैं। आप देखें कि आपकी कुंडली में किस ग्रह के कारण संघर्ष की स्थिति निर्मित हो रही है। यदि वह कुंडली का कारक ग्रह है तो उस ग्रह के वैदिक मंत्र अथवा बीज मंत्र से आप उस ग्रह का उपचार कर सकते हैं। इसके अलावा यदि कोई ऐसा ग्रह जो कि अशुभ है, कुंडली में अकारक है, तो उसकी वस्तुओं का दान कर देने से संघर्ष की स्थिति कम हो जाती है। मित्रों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।